प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। मैं डॉक्टर सोहनराज परमार, सहायक आचार्य हिंदी राजकीय महाविद्यालय बाड़मेर। आज ऑनलाइन कक्षाओं के अंतर्गत हम पढ़ रहे हैं रामधारी सिंह दिन कविता कुन्ती और कर्ण। पूर्व में जो हमने अंश पढ़ा था, उससे आगे के अंश को आज हम पढ़ेंगे। पूर्व के अंश में हमने पढ़ा था कि कर्ण कुन्ती से मुखातिब होते हुए, कुन्ती को संबोधित करते हुए राधा की वत्सलता को संकेतित करके कहता है कि मुझे जन्म देने के बाद माता के हृदय में स्नेह की जो उज्जवल धारा उमड़ती है, परंतु तुम्हारे हृदय में हे माँ वह प्रेम नहीं उमड़ा और लोक लाज के भय से मेरा जन्म होते ही तुम्हारा हृदय का पुत्र स्नेह एकदम सूख गया। और दूसरी ओर जिस दिन राधा ने मुझे अबोध बालक के रूप में प्राप्त किया, कहते हैं कि उसका दूध उतर आया था। वत्सलता के आवेग से उसके स्तनों में बालक का मातृत्व भाव दूध रूप में उमड़ आया था और मेरे प्रति अपार स्नेह हो गया था। तुमने जन कर भी नहीं पुत्र कर जाना, उसने पाकर भी मुझे तने निज माना। अब तुम ही कहो कैसे आत्मा को मारूं, माता का उसके बदले तुम्हें पुकार। कर्ण कुन्ती को ये कह रहा है कि तुमने मुझे जन्म देकर भी अपना पुत्र स्वीकार नहीं किया। तुमने जन कर भी नहीं पुत्र कर जाना। कर्ण कहने लगा कि माँ कुन्ती, तुमने मुझे जन्म देकर भी अपना पुत्र स्वीकार नहीं किया, उसने पाकर भी मुझे तने निज माना, जबकि राधा ने मुझे नदी से प्राप्त करके भी अपना ही पुत्र माना और अपने धारोष्ण से मुझे पोषण किया, अपने दूध से मेरा पालन पोषण किया। उसने पाकर भी मुझे तने निज माना। उसने राधा के लिए आया है और राधा ने मुझे नदी से प्राप्त कर पुत्र की तरह पाला और पालन पोषण किया। अब तुम ही कहो कैसे आत्मा को मारूं, माता का उसके बदले तुम्हें पुकारूं। ऐसी दशा में तुम ही बताओ कि मैं अपनी आत्मा को कैसे मारूं, कैसे राधा के स्थान पर तुम्हें अपनी जननी स्वीकार करूं और कैसे तुम्हें माता कहकर पुकारूं।
तुमने जन कर भी नहीं पुत्र कर जाना। कर्ण आक्रोश भाव में कुन्ती से कहता है कि हे माता, तुमने मुझे जन्म देकर भी अपना पुत्र स्वीकार नहीं किया। उसने पाकर भी मुझे तने निज माना, जबकि राधा ने जल से, नदी से मुझे प्राप्त कर पुत्र के रूप में स्वीकार किया और मेरा पालन पोषण किया। अब तुम ही कहो कैसे आत्मा को मारूं? ऐसी दशा में अब तुम ही मुझे बताओ कि मैं अपनी आत्मा को कैसे मारूं? माता का उसके बदले तुम्हें पुकारूं, कैसे राधा के स्थान पर तुम्हें अपनी जननी स्वीकार करूं? कैसे तुम्हें माता कहकर पुकार। अनुप्रास अलंकार है और यहाँ कर्ण के आक्रोश, कर्ण का आक्रोश व्यक्त हुआ है और कर्ण का तर्क केवल भाव आवेशजन्य नहीं है, अपितु वह आत्मिक और संवेदना से परिपूर्ण है। अर्जुन की जननी मुझे न कोई दुख है, ज्यों त्यों मैंने भी ढूंढ लिया निज सुख है। जब भी पीछे की ओर दृष्टि जाती है, चिंतन में भी ये बात नहीं आती है। जन्मा लेकर अभिशाप हुआ वरदानी, आया बनकर कंगाल कहाया दानी। दे दिए मोल जो भी जीवन ने मांगे, सिर नहीं झुकाया कभी किसी के आगे। अर्जुन की जननी मुझे न कोई दुख है। कुन्ती पर आक्षेप करते हुए कर्ण यह कहने लगा, अर्जुन की जननी, हे अर्जुन की माता, मुझे न कोई दुख है, ज्यों त्यों मैंने भी ढूंढ लिया न सुख है। मुझे जन्म देते ही परित्याग करने से मुझे कोई दुख नहीं है। मैंने जैसे तैसे अपने जीवन को सुखमय बनाने का प्रयास किया। अर्जुन की जननी मुझे न कोई दुख है। हे अर्जुन की माता, मुझे जन्म देते ही परित्याग करने से कोई दुख नहीं है। मैंने जैसे तैसे अपने जीवन को सुखमय बनाने का प्रयास किया है। जब भी पीछे की ओर दृष्टि जाती है, चिंतन में भी ये बात नहीं आती है। जब भी मैं अपने पिछले जीवन की ओर देखता हूँ, भूतकाल का चिंतन करता हूँ, तो मुझे यही दिखाई देता है कि जन्मदात्री माता के द्वारा त्यागने पर भी मुझे कोई कष्ट नहीं मिला। क्या करता है? जब भी पीछे की ओर दृष्टि जाती है, चिंतन में भी ये बात नहीं आती है।
जब भी मैं अपने पिछले जीवन की ओर देखता हूँ, अतीत पर चिंतन करता हूँ, तो मुझे यही दिखता है, दिखाई देता है कि जन्मदात्री माता के द्वारा त्यागने पर भी मुझे कोई कष्ट नहीं मिला। जन्मा लेकर अभिशाप हुआ वरदानी, आया बनकर कंगाल कहाया दानी। दे दिए मोल जो भी जीवन ने मांगे, सिर नहीं झुकाया कभी किसी के आगे। कर्ण पुनः कहने लगा कि मैं अभिशाप लेकर जन्मा था, परंतु अपने प्रारब्ध और पौरुष से मैं वरदानी बना। जन्मा लेकर अभिशाप हुआ वरदानी। कर्ण फिर कहने लगा कि मैं अभिशाप लेकर जन्मा था, परंतु अपने प्रारब्ध और पौरुष से मैं वरदानी बना हूँ। आया बनकर कंगाल कहाया दानी। मैं एकदम कंगाल होकर के, कंगाल बनकर धरती पर आया था, परंतु अपने कर्मों से मैं महादानी बन गया हूँ, मैं महादानी बना। दे दिए मोल जो भी जीवन ने मांगे, सिर नहीं झुकाया कभी किसी के आगे। मैंने अपने जीवन में जिसने जो भी मांगा वह उसे दे दिया, परंतु मैंने कभी किसी के आगे अपना सिर नहीं झुकाया। कहने का आशय यह है कि कर्ण को अपने पराक्रम एवं सत्कर्म से महादानी होने का यश मिला तथा उसे जीवन में कभी भी पराभव नहीं मिला, हार का सामना नहीं करना पड़ा। क्या करें? जन्मा लेकर अभिशाप हुआ वरदानी। कर्ण फिर कहने लगा कि मैं अभिशाप लेकर जन्मा जन्मा हूँ, जन्मा था, लेकिन अपने प्रारब्ध और पौरुष से मैं वरदानी बना हूँ। आया बनकर कंगाल कहाया दानी। मैं एकदम कंगाल बनकर धरती पर आया था, परंतु अपने कर्मों से महादानी बन गया हूँ। जो दे दिए मोल जो भी जीवन ने मांगे, मैंने अपने जीवन में जिसने जो कुछ भी मांगा उसे सब कुछ दे दिया, परंतु सिर नहीं झुकाया कभी किसी के आगे, परंतु मैंने कभी किसी के आगे अपना सिर नहीं झुकाया। आशय ये है कि कर्ण ने अपने पराक्रम एवं सत्कर्म से उसे महादानी होने की प्रसिद्धि मिली थी। कर्ण के चरित्र की यहाँ व्यंजना हुई है। आगे कह रहे हैं, पर हाय हुआ ऐसा क्यों बाम विधाता, मुझ वीर पुत्र को मिली भीरु क्यों माता, जो जमकर पत्थर हुई जाति के भय से, संबंध तोड़ भागी दूध मुए तनय से, मर गई नहीं वह स्वयं मार सुत को ही, जीना चाहा बन कठिन क्रूर निर्मोही, क्या कहूँ देवी मैं तो ठहरा अनचाहा, पर तुमने माँ का खूब चरित्र निभाहा।
यहाँ कुन्ती ने जब कहा कि युद्ध में अपने पुत्रों का ही अहित होगा तो कर्ण ने आवेश में कुन्ती को फटकारते हुए कहा और कहा, पर हाय हुआ ऐसा क्यों वाम विधाता? कवि रामधारी सिंह दिनकर यहाँ चित्रण करते हैं कि कर्ण कुन्ती से कहने लगा कि मेरे जीवन में विधाता ऐसा विपरीत क्यों हुआ? वाम वाम यानी विपरीत। पर हाय हुआ ऐसा क्यों वाम विधाता? पर मेरे जीवन में विधाता ऐसा विपरीत क्यों हुआ? मुझ वीर पुत्र को मिली भीरु क्यों माता? मुझ पराक्रमी एवं महादानी पुत्र को जन्म देने वाली कायर माता क्यों मिली? भीरु भीरु यानी कायर। मुझ वीर पुत्र को मिली भीरु क्यों माता? मुझ पराक्रमी एवं महादानी पुत्र को जन्म देने वाली कायर माता क्यों मिली? जो जमकर पत्थर हुई जाति के भय से, वह कायर माता अपने कुल और समाज की निंदा के भय से उस समय एकदम पत्थर अर्थात कठोर हृदय के समान हो गई और संबंध तोड़ भागी दूध मुए तने से और अपने दूध मुए नवजात पुत्र को नदी की धारा में बहाकर उससे अपना संबंध तोड़कर वहाँ से भागी। मेरे लिए ये कितने दुर्भाग्य की बात। पर हाय हुआ ऐसा क्यों वाम विधाता? लेकिन मेरे जीवन में विधाता ऐसा विपरीत क्यों हुआ? मुझ वीर पुत्र को मिली भीर क्यों माता? मुझ पराक्रमी एवं महादानी पुत्र को जन्म देने वाली कायर माता क्यों मिली? जो जमकर पत्थर हुई जाति के भय से, वह कायर माता अपने कुल और समाज की निंदा के भय से पत्थर के हृदय वाली हो गई और संबंध तोड़ भागी दूध मुए तनय से और अपने दूध मुहे नवजात पुत्र को नदी में, नदी की धारा में बहाकर उससे अपना संबंध तोड़कर वहाँ से भागी। मेरे लिए ये कितने दुर्भाग्य की बात। मर गई नहीं वह स्वयं मार सुत को ही, जीना चाहा बन कठिन क्रूर निर्मोही। क्या कहूँ देवी मैं तो ठहरा अनचाहा, पर तुमने माँ का खूब चरित्र निभाह। कर्ण कहने लगा कि मर गई नहीं वह स्वयं मार सुत को ही, अपने नवजात पुत्र को मारकर अर्थात बेसहारा नदी में बहाकर वाता वह माता स्वयं नहीं मर गई, अपितु वह कठिन क्रूर एवं निर्मोही बनकर जीवित रही। कह रहे हैं कि जीना चाहा बन कठिन क्रूर निर्मोही। कर्ण कहने लगा कि अपने नवजात पुत्र को मारकर, अर्थात बेसहारा नदी में बहाकर, वह माता स्वयं नहीं मर गई, अपितु वह कठिन, क्रूर एवं निर्मोही बन करके जीवित रही। क्या कहूँ देवी, मैं तो ठहरा अनचाहा। कुन्ती को लक्ष्य कर कर्ण ने कहा कि हे देवी, मैं इससे अधिक क्या कहूँ, मैं तो अनचाहा जन्मा था, अर्थात मैं अपना जन्म इस प्रकार नहीं चाहता था, परंतु तुमने भी तो पुत्र को जन्म देते ही त्याग कर अपने मातृत्व का चरित्र खूब निभाया, मातृत्व के चरित्र का खूब निर्वहन किया। क्या कहूँ देवी, मैं तो ठहरा अनचाहा। हे देवी, मैं इससे अधिक क्या कहूँ, मैं तो अनचाहा था, मैं तो अनचाहा पैदा हुआ था, अपना जन्म इस प्रकार नहीं चाहता था, परंतु तुमने तो तो पुत्र को जन्म देते ही त्याग कर अपने मातृत्व का चरित्र खूब निभाया। था कौन लोभ थे क्या अरमान हृदय में, देखा तुमने जिनका अवरोध तनय में। शायद ये छोटी बात राज सुख पाओ, वर किसी भूप को तुम रानी कहलाओ। सम्मान मिले यश बड़े वधु मंडल में, कहलाओ साध्वी सती वाम भूतल में। पाओ सुत भी बलवान पवित्र प्रतापी, मुझसा अध जन्मा नहीं मलिन परितापी। था कौन लोभ थे क्या अरमान हृदय में। कर्ण कुन्ती पर आक्षेप करते हुए कहते हैं कि मुझे अंसा अनचाहा जन्म देकर कौन सा लोभ और क्या अरमान आपके हृदय में था, जो कि मुझ नवजात पुत्र के जन्म से तुमने बाधक माना और मुझे सहसा बेसहारा त्याग दिया। था कौन लोभ थे क्या अरमान हृदय में, देखा तुमने जिनका अवरोध तने में। मुझे अनचाहा जन्म देकर कौन सा लोभ और क्या अरमान आपके हृदय में था, जो कि मुझ नवजात पुत्र के जन्म से तुमने बाधक माना और मुझे सहसा बेसहारा है वो छोड़ दिया। शायद ये छोटी बात राज सुख पाओ, वर किसी भूप को तुम रानी कहलाओ। इस संबंध में शंका का स्वयं समाधान देते हुए कर्ण ने कहा कि हे देवी, शायद एक छोटी सी बात तुम्हारे हृदय में अरमान या लोभ रूप में उभरी होगी कि मैं राज सुख पाऊंगी और किसी राजा की महारानी बन जाऊंगी। इसी से तुमने नवजात पुत्र का त्याग किया। सम्मान मिले यश बढ़े वधु मंडल में, कहलाओ साध्वी सती वाम भूतल में, पाओ सुत भी बलवान पवित्र प्रतापी, मुझसा अधन मुझसा अध जन्मा नहीं मलिन परितापी। तुम यही चाहती थी कि राज रानी का सम्मान मिले, रानियों अथवा राजवधुओं में यश बढ़े, तुम नारियों साध्वी सती एवं धरती पर सदाचरणशीला कहलाओ, साथ ही बलवान पवित्र और प्रतापी पुत्र भी प्राप्त कर सको, जो कि मुझ जैसे अधजन्मे मलिन या संताप देने वाले न हो, इसलिए तुमने है वो मेरा त्याग कर दिया।